दर्शकों मैं आपको आज दनांग 27 अप्रेल 2024 वार सनीवार बैसाक कृष्ण पक्ष्टिति तिर्टिया तत्पस्चात चतुर्तिति रितू ग्रिश्म रितू विक्रम सम्मद 2021 का रासी फल बतानी जा रहा हूं आज नक्षत्र जेश्टा नक्षत्र आज चंद्रमा बिर्चिक रासी में सूर मेश रासी में रहेगा रावुकाल का समय प्राते 9 बज़ कर 3 मिनट से लेकर प्राते 10 बज़ कर 41 मिनट तक रहेगा जो कि कोई भी सुबकार करने के लिए अच्छा नहीं मानते हैं रावुकाल के समय सुबकार प्रारम नहीं करना चाहिए अवजित मौरत दुपहर 11 बज़ कर 53 मिनट से लेकर दुपहर 12 बज़ कर 40 मिनट तक है जो कि किसी भी नए कार को प्रारम करने के लिए अति उत्तम वसुब माना जाता है दर्शकों मैं आपको रासी फल के अंत में बताने वाला हूं कि सनीवार के दिन घर से यात्रा के लिए निकलें तो क्या खा करने कलें जिससे कि आपकी यात्रा सफल रहे और आपका दिन सुब हो आज सनीवार के दिन कौन सी दिसा में यात्रा करें और कौन सी दिसा में यात्रा नहीं करें सुक्रवार के दिन कौन से देवी देवतावाय भगवान को पूजने की अधिक मानता है संिवार के दिन कौनसी वस्तु दान करें तता पूझा करते समय कौनसे रंग के वस्त्र पहनें एवं अपनी कारशिद्धी के लिए आज भगवान के सामने कौनसे मंत्र का जाब करें यह सब जानने के लिए आप हमारे साथ वीड़िव में अंत संनसी अब और आप इसे प्राप्त हो सकें दर्सकों आप अपना रासीफल सुनने के बाद हमारा मनोवल बढ़ाने के लिए एक पॉजिटिव सकारात्म कमेंट अवश्च करें जिससे के हमारे सरीर के अंदर काम करने की और एक नई तरंगती उत्पन हो दर्सकों अब बात करते हैं रासीफल के ब वालों के लिए आज के दिन अनकूल समय है ज्यादा तर काम थोड़ी कोशिसों से ही पूरे हो जाएंगे परवार के साथ धार्मिक यात्रा का आयोजन हो सकता है मेहनत के नतीजे आने वाले दिनों में अनकूल होंगे दिन चर्या वेस्त रहेगी नेगिटिव क्या रहेगा अत्रिक्त अनावश्य खर्चे आपको परेशान भी कर सकते हैं कुछ समय बच्चों के साथ भी अवश्य समय व्यतीत करें इस से उनमें सुरक्षा की भावना आएगी समय के इंसार अपने विभार में बदलाव लाना जरूरी है विवसाय में विवसाय सम्मंदी अपनी यो विवसाय की निवेश भविश्य में लावदायक सावित होगा प्रेम सम्मंदों में पारवारिक और उचित तालमेल विवस्ता आपको भावनात्म तता मांसिक रूप से खुसी प्रदान करेगी युवा वर्ग प्रेम प्रसंगों में पढ़कर अपने अध्यन और करियर के साथ खिलवार ना करें स्वास्ते में स्वास्ते गिन्य अत्वा बहान द्वारा चोट लगने जैसी आसंका बन रही है अत्य दिक मेनत वैं भाग दोड़ की वज़े से ब्लड प्रेसर संबंदी समय से बढ़ सकती है आपका भाग साली रंग जामनी है और भाग साली अंक प एसे सुरू होता है पॉजिटिव क्या रहेगा आपके उचित प्रियासों और आत्मिस्वा से मन चाहे कार समय पर पूरे हो जाएंगे आपकी सम्मेदन सीलता पर घर परवार की विवस्ता को भी उचित बना कर रखेगी युवाओं का अपने किसी खास हुनर को दूसरों के समक्षिलाने का मौका मिलेगा नेगेटिव क्या रहेगा किसी भी तरह की उधारी अत्वा लेंदन करना नुक्सान दाइक रहेगा आपके कुछ नजदी की लोग ही आपके कारियों में रुकावट एवं अवरोध उत्पन कर सकते हैं इस समय कामकाज तता परवारिक जिम्म परदानी बर्तने की जरूरत है इस समय नेट वर्किंग और से सम्मध कारियरत लोगों के लिए समय अनकूल है और तेजी मंदी से तालुक रखने वाले लोग मुनापा कमाएंगे प्रेम सम्मंदों में पारवारिक सम्मंदों के बीच बेहतरी सामंजिस रहेगा घर में करना आपको स्वस्त रखेगा आपका भागसाली रंग बादामी और भागसाली अंगतीन है अब आगे बात करते हैं मितनरासी के बारे में जिनके नाम का पहला अक्षर का च्छा घा हा से सुरू होता है पॉजिटिव क्या रहेगा मितनरासी बालों के लिए आज के दिन इस समय ग्रह की स्थिति आपके मनुवल और आत्म विस्वास को मजबूत कर रही है किसी भी विप्रीत पर स्थिति का समाधान पाने में आप सक्षम रहेंगे घर में किसी प्रकार के धार्मिक कारक्रम के आयोजन संबंदी योजनाय बनेंगी अपने आसपास के बातावरण में आपका प्रववत्त बना रहेगा नेगेटिव क्या रहेगा कभी कभी ऐसा भी मैसूस करेंगे कि मेनत की अपेक्षा प्रणाम अनकुल नहीं मिल रहे हैं परंतो यह सिर्फ आपका भेह में ही है धैर और संयम से आप समिश्या को कावो में कर लेंगे घर परवार के कार्में अत्यदिक वियस्तता के कारण आप स्वेम पर अधिक धान नहीं दे पाएंगे विवसाय में कोई भी विवस्ता एक नेड़े लेते समय किसी अनववी व्यक्ति से सलामस्वरा अवस्य करें एक गलत नेड़े आपके लाव को हानी में बदल सकता है साथी लाटरी शेर्स स्वाइक संबंदों में मधूरता रहेगी मित्रों से मेल मुलाकात तनाव भरे दिन से रहात प्रदान करेगी स्वास्ते में ब्लड प्रैसर या चोट लगने जैसी इस्तितिया बन रहे हैं अपने आवेगवे क्रोध पर नेंतरन रखें आपका भाग साली रंग आसमानी है और भाग साली अंक पांच है अब आगे बात करते हैं करकरासी के बारे में जिनके नाम का पहला अक्षर डा हे से सुरू होता है पॉजिटिव क्या रहेगा करकरासी बालों के लिए आज के दिन कापी समय बाद किसी प्रियसमंदी से मिलने का अफसर मिलेगा तता आपसी मु मान सम्मान को बढ़ाएगा विद्यारती अपनी पढ़ाई को लेकर सजग रहेंगे नेगेटिव क्या रहेगा किसी भी नकारात्म गत्विदी में गवराने की बजाए उसका समाधान लोडने का प्रियास करें आपकी कोई महत्पूर बस्तू के खोने या चोरी होने जैसी आसंका बन रही है अपनी चीजों को समाल कर खुद रखें और विवसाए में बिजनिस सम्मंदी मैटपूर प्रोजेक्ट से विस्त अता जादा रहेगी बाहरी कामों को नजर अंदाज ना करें आप इसमें अत्रिक्त कारभार की बज़े से परेशान हो सकते हैं दूसरों क की मदद से नुकसान हो सकता है प्रेम संबंदों में दापंत्य जीवन मदर रहेगा लब पार्टनर के साथ अकारण ही किसी बात को लेकर मनमटाब की स्थिती बन सकती है स्वास्ते में स्वास्ते संबंदी नियमों का उलगना करने से आप मुझसीवत में पढ़ेंगे इसल सिंग रासी के बारे में जिनके नाम का पहला अक्षर मां टा से शुरू होता है पॉजिटिव क्या रहेगा आज सिंग रासी वालों के लिए किसी महत्पुन व्यक्ति के साथ मुलाकात लावदाइक रहेगी साथ ही आपके व्यक्तित में भी सकारात्मक परवरतन आएगा य प्यास रत लोगों को खुशकवरी मिल सकती है नेगेटिव क्या रहेगा कोई रिष्टेदार पीट पीचे आपके लिए अब भावा फैला सकते हैं परंत अपने गुस्से पर कंट्रॉल करके सांती पूर तरीके से काम लें तो परिस्तितियां ठीक हो जाएंगी पारवारि काम में फाइदेवप पीघ्टियों को काम में ज्यादा देने की आवशकता है समय पर कोई टारगेट पूरा ना होने के कारण तनाव रहेगा प्रेम संबंधों में पारवारिक वातावन सुखद रहेगा विवाष्ट प्रेम संबंध बदनामी का इन चार्डं बन सकते हैं साबदान रहें स्वास्ते में तनाव अवसाद और मौसमी वीमारियों से थोड़ा बच कर रहें अपनी दिन चर्या और खान पान को विवस्तर रखें आपका भागसाली रंग हरा है और भागसाली अंग पांच है अब आगे बात करते हैं कन्या रासी के बारे में जिनके नाम का पहला अक्षर पा ठा तीन पड़ा ता से सुरू होता है पॉजिटिव क्या रहेगा कन्या रासी बालों के लिए आज के दिन अपने कारियों को विवस्तर रूप से पूरा करने का प्रियास करें इस से आपको अपनी मेहनत के उचित परणाम हासिलोंगे व्यव से के लेंदेन को लेकर आप सी संबंदों को खराब ना करें धैर और संयम रखना जरूरी है जल्दवाजी से काम बिगड़ सकते हैं मांसिक सांती और सकुन के लिए अध्यात्म और मेडिटेशन जैसी गत्विदियों में भी कुछ समय व्यतीत करना उच्छत रहेगा किसी के साथ मनमटाव की इस्तिती बन सकती है बैतर होगा कि अपने कार्यों में ही मन मगन रहें प्रेम संबंदों में बैवाइक संबंदों में आप सी प्रेम और सामल जिस बना रहेगा प्रेम संबंदों में भी प्रगारता रहेगी स्वास्ते सारीरिक और मांसिक ठकान से रात पाने के लिए कुछ समय अपने मन मुताबिक तरीके से भी जरूर व्यतित करें आपका भागशाली रंग केसरिया है और भागशाली अंग साथ है आगे हम बात करते हैं तुलारासी के बारे में तुलारासी जिनके नाम का पहला अक्षर राता से शुरू होता है पॉजिटिव क्या रहेगा तुलारासी बालों के लिए आज के दिन पिछले कुछ समय से चल रही ठकान भरी दिन चर्या से रात पाने के लिए आज मन मुताबिक तरीके से ही दिन व्यतित करेंगे साथी नजदी की मित्रों के साथ मनोरण्यन सम्मंदी आमोद प्रबोद में समय ब्यतित होगा बच्चे की किलकारी से सम्मंदी कोई सुब सूचना भी मिल सकती है नेगेटिव क्या रहेगा निजी परेशानियों से कामों में रुकावटें आ सकती है गर के किसी बजर्गों के स्वास्त है और लेकर चिंता रहेगी डाक्टर के पास भी जाना पड़ सकता है साथी किसी असुब समाचार के भी मिलने से मन कुछ उदास रहेगा विवसाय में अपने विवसाय से संबंदित प्रत दिन्यों से अपने कोई भी योज ना शेयर ना करें नहीं तो आपके काम और फैदा उठा लेगा नोकरी पेसा लोग भी अपने फाइल और डॉकॉमेंट्स को बहुत अधिक समाल कर रखें वरना किसी मुसीबत में पड़ सकते हैं प्रहम संबंदों में पारवारिक सद्षों के बीच उच्चित सामंज से बना रहेगा प्रहम संबंद के भी विवा में परणित होने के योग बन रहे हैं स्वास्ते में तुच्चा संबंदी या बल जड़नी जैसे तुच्चा संबंदी और बाल जड़नी जैसी समिश्याओं से परेशान होना पर सकता है आयरवेदिक इलाज उप्युक्त रहेगा अच्छा रहेगा भागसाली रंग आपका ओरंज है और भागसाली अंग को आठ है आगे हम बात करते हैं ब्रश्चिक रासी के बारे में जिनके नाम का पहला अक्षर न या से शुरू होता है पॉजिटिव क्या रहेगा दिन सुखद व्यतित होगा किसी सुब्चन तक की प्रेणा और आसिरवास से आपका कोई विशेश उद्देश पूरा होने की संभावना है मानसिक सकुन और सांती भी मिलेगी घर के किसी विवायोग सदस के लिए उचित रिष्टा आसकता है नेगिटिव क्या रहेगा अन्य कारभार की बज़े से आपके व्यक्तिगत कारियों में रुकारबट अभी आसकती है इसलिए व्यवस्ति दिन चरह रखें कुछ समय बच्चों के साथ भी व्यतीत करें तता उनकी समिश्याओं को सुल जाने में योगदान दें रुपे पैसे के मामले सावधानी से निप्टाएं व्यवसाई में व्यवसाई गत्विदियों में सुधार होगा मेनत के अनुरूप उच्चित प्रणाम भी मिलेंगे कमिशन बीमा सेर्स आदी से सम्मध व्यवसाई में फाइदा होगा नोकरी पेसा लोगों को अपनी इस्चा के विप्रेद कोई ओपिसियल यात्रा करनी पड़ सकती है और ओडर मिल सकता है कोई आपको एक नया फ्रेम सम्मधों में विवाइक सम्मधों में मादरता रहेगी लब पार्टनर के साथ भी सम्मधों में नजदी किया बढ़ेंगी स्वास्ते में स्वास्ते के प्रती लापरवाई की बज़े से कमजोरी और ठकान में सो सकती है काम के साथ चात उचित आराम मिलेना जरूरी है आपका भाग साली रंग औरंज है और भाग साली अंक आठ है अब आगे बात करते हैं धनरासी के बारी में जिनके नाम का पहला अक्षर ये धा भा से सुरू होता है पॉजिटिव क्या रहेगा धनरासी वालों के लिए आज के दिन पिछले कुछ समय से चल रहे तनाव से आज रहात मिलेगी रचनात्मक कारियों में तिल चस्पी बढ़े समास से भी संस्ता के साथ जुड़ने का मुका मिल सकता है आयका कोई रुका हुआ इस्त्रोत सुरू हो सकता है विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में लगा रहेगा नेगेटिव बियर्थ की गत्विदियों से खुद को दूर रखें किसी अंज्यान व्यक्ति से मुलाकात प्रेशानी का कारण बनेगी अचानक कि किसी मित्र के साथ संबंद खराब होने से मन व्यवस्तित रहेगा धैर और संयम बनाई रखना जरूरी है विद्यार्थी पढ़ाई पर ध्यान दें कारख्षेत्र में नई ओजनाएं बनेंगी उन पर बेहतरीन तरीके से अमल भी होगा हालांकी मेहनत और व्यस्तता भी अधिक रहेगी नौकरी में कोई महतपूर कारवार मिलेगा जो कि आपकी तरक्की के लिए साहिक रहेगा प्रेम संबंदों में दापत्य जीवन में और अधिक नजदी के बढ़ेंगी घर में भी सुकत माहूल रहेगा विप्रीत लिंगी व्यक्तियों के साथ ज्यादा मेल जोल वड़ाना मांसमान को वानी पहुंचाएगा स्वास्त है ज्यादा मांसिक तनाव नलें वरना माईग्रेन और इंजाइटी की समिश्या बढ़ सकत है तता अपना खान पान सोधाना जरूरी है आपका भागसाली रंग सफेद है और भागसाली अंक दो है अब आगे बात करते हैं मकर रासी के बारी में जिनके नाम का पहला अक्षर भो जा खा गा से शुरू होता है पॉजिटिव क्या रहेगा मकर रासी बालों के लिए आपको ऐसा मैसूस होगा कि साइद देवी सक्ती का आसीरवाद प्राप्त हो रहा है ज्यादा लाव की संभावन नहीं है प्रंत आप अपना बजट संतलत रखने में सक्षम रहेंगे अपनी कारक्षमता पर भरूसा रहेगा आएक के साधन बढ़ने से साथ-साथ खर्चों की भी इस्तिती रहेगी जिसकी वजह से आर्तिक इस्तिति को समाल कर रखना होगा अते बजट बनाकर चलना जरूरी है साती क्रोध और एगो पर भी नियन रण रखें तो परिस्तितियां अनकूल बनी रहेंगी व्यवसाय में व्यवस्ताय संबंदी गत्विद्यों में आं प्रेम संबंदों में दापत्य और व्यवसायक जीवन में बेहतर तालमेल बनाकर चलेंगे जिससे परिस्तितियां अनकूल बनी रहेंगी तता बेहतर वाता बरन रहेंगा स्वास्ते में रक्त चाप संबंदी दिक्कत उत्पन हो सकती है इसलिए दिमाग पर ज्यादा जोर ना दें और समय समय पर आराम भी लेते रहें आपका भाग साली रंग बेंगनी और भाग साली अंकसात है अब आगे बात करते हैं कुमरासी के बारे में जिनके नाम का पहला अक्षर गू पॉजिटिब क्या रहेगा कुमरासी बालों के लिए आज के दिन समय भागी वर्दक बना हुआ है बहारी गत्विदियों में भी ध्यान दें इससे महत्पूर्ण लोगों के साथ संपर बनेंगे जो कि आपके लिए फैदेवन साब्त होंगे अपनी दिन चर्या में कुछ स नकारात्मक बदलाव लाने के लिए आत्मेन्न और शिंतन नकारात्मक क्या रहेगा आपके लिए आज के दिन प्रवर्दी के लोगों से निश्च दूरि बना कर रखने उच्झत है आई के साधन तो बढ़ेंगे परंतों साती खर्चों की अधिक्ता भी बनी रहेगी किसी भी तरापूर इस्थिति में परेशान होने की बजाए हल दोड़ना चाहिए ब्यवसाय में ब्यवसाय मामलों में कुछ ब्यवधान आने से चिंता रहेगी कर्मचारियों तता इस्टाप के सायोग से वियस्ता उचित बनी रहेगी नौकरी में फाइल तता पेपर वर्क को पूरा करने के लिए ओवर टाइम करना पड़ सकता है तनाम में आकर उच्च अधकारियों से संबंद खराब न करें प्रेम संबंदों में पत्पत्नी आपसी संबंदों में उचित सामंजिस से बना कर रखें प्रेम संबंदों में स उस समय खुद के लिए भी जरूर निकालें वरना सेहत पर तनाव और ठकान का असर पड़ सकता है आपका भाग साली रंग हरा है और भाग साली अंक तीन है अब आगे बात करते हैं मीन राशी के वारे में जिनके नाम का पहला अक्षर दी चा जा था से शुरू होता है पॉज आज कुछ खास लोगों से मुलाकात हो सकती है आत्म विश्वास और मनोवल की मदद से आप नई उपलवदी हासल कर सकते हैं आप अपने लक्षों की प्राप्ति के लिए प्रयासरत रहेंगे नेगिटिव क्या रहेगा ये भी ध्यान रखें कि जल्दवाजी और करने को प्राथ्मकता दें विवसाय में मार्केटिंग और मीडिया संबंद गत्विद्यों के लिए अच्छा समय है दूर दराज खेत्र से कोई महत्पूर्ण संपर्क इस्तापित होंगे अच्छे ओडर मिलने के संभावना है ओपिस में माहुल सांती पून रहेगा प्रह प्रसंगों को विवाव में प्रहनत होने के योग बने हुए हैं स्वास्ते अत्य दिक कारवार की बज़े से थोड़ा मांसिक और सारी इकतनाव महसूस कर सकते हैं कुछ समय योगा व्यायाम आदी के लिए भी जरूर निकालें आपका भाग साली रंग आस्मानी हैं और भा सुनें क्यांगों में आपको नागे बताने वाला हूं कि सनीवार के दिन हम घर से निकलें तो क्या खाय कर निकलें और हम सनिवार के दिन कौनसी दिल्सारा में जिस से कि हमारा दिन सब्रुण कम वस्तर पहन पर जा रहे हैं तो अद्रक या घी काकर निकलने से काम्यावी मिलेगी आप उड़त या अद्रक भी खा सकते हैं अगला है घर से क्या खाकर निकलने से मिलेगी हर कार में सफलता सुब कारियों में जाने से पहले घर से दही चीनी खाकर निकलें कहते हैं कि इससे आपको हर महत् कि सनिवार को कौन सी दिसा में नहीं जाना चाहिए जोतिस सास्त्र के नियमांसार सनिवार को पूरव दिसा में यात्रा करने पर दिसासूल लगता है दिसासूल के मतलब उस दिसा में नहीं जाना है जिसासुल कारत है संबंद दिसा में बादा और कश्ट प्राप्त होना इसलिए सनीवार को पूरव दिसा में यत्रा नहीं करनी चाहिए सनीवार के दिन क्या नहीं करना चाहिए सराव और मासाहर का सीवन ना करें सनीवार के दिन सराव और मासाहर का सीवन करने से बचें क्योंकि यह आपके लिए जीवन में समिश्यां को आमें तरित करेगा इसके अत्रिक जिन जातकों की कुंगली में सनी असुब होता है उनके ल शनी की करम पूजा वरत ना करना पूजा विधान के दिन उपवास में क्या खाना चाहिए आर्थिक तंगी से निजात पाने के लिए सनी बार के दिन विदी पूरवक भगवान सनी देव की पूजा करें व्रत में अन्न का शेवन नहीं करना चाहिए सनी देव को दूप फूल फल और काले तिल अर्पित करने चाहिए सनी देव को पूजा के दोरान मंत्रों का जाप करें आर्ती करें इस a japum काले कबड़े पहणने से स्वास्त ही होता है क्योंकि सनी ओर सेहत का काफी गेरा संपन्ध है सनी मारको काले कपड़े पहनने से सनी देव तेज बुद्धी का आसी रवाद देते हैं सनी बार के दिन कुन से देवता की पूजा की जाती है सनी बार सनी देव को समर्पत है सनी बार इस दिन हनमान जी की पूजा भी करना उत्तम माना जाता है सनी देव न्याय करता है ये व्यक्ति को उसके कर्म के अंसार फ चाहिए इस बात का विशेष ध्यान रखें के भोग सात्विक और सुद्धो धार्विक मानता के अंसार इन चीजों का भोग लगाने से सनी देव प्रशन होते हैं और इंसान की कुंडली में सनी दोस्त साड़े साथी डहिया का बुरा पुराव कम हो जाता है सनी देव को प्र चाया मारतंड संबूतं तम नमामी सनी चरं पुने दोरा देता हूं ओम निलांजन सभावासं रवी पुत्रं यमाग्रजं चाया मारतंड संबूतं तम नमामी सनी चरं तो यह मंत्र है सनी देव का और आगे सनी देव को प्रिशन करने का और भी एक मंत्र जो पढ़ दिया है उम स्री सनी स्राइन में ऐसे छोटा मंत्र भी आप जाप कर सकते हैं और सनी देव की किरपा पाने के लिए क्या करना चाहिए सनी देव की किरपा पाना चाहते हैं तो मास और मदरा का सेवन ना करें सनी वार के दिन सरसों के तेल का दीपक जरू जलाएं दिया हमेशा साम के समय बरगत के पेल के नीचे जलाएं और सुबह के समय पीपल के पेल के साथ जिलाएं काली घा की सेवा करना अतीपता माना ज़िए गया है काली घा को रोटी जरूर खिलाए सनी देव को क्या-क्या चड़ाया जाता है सनी देव को सरस या तिलिका scor चड़ाएं क्योंकि सनी देव को जब पीडा हुई ती तो हनवानजी ने यह फिर लगाया था ध्यान रहे कि जब भी सनी देव पर तेल चड़ाया जाता है आपकी नजने और चड़ों पर होनी चाहिए आपकी नजने उनके चड़ों पर होनी चाहिए ऐसा इसलिए क्योंकि कहा जाता है कि सनी देव से आखे नहीं मिलानी चाहिए सनी देव को कुंसी दाल दान करनी चाहिए काली उडद की डाल दान करना सुब माना गया है लेकिन इस दिन काली डाल नहीं खरीज़ çıkए सनीवार के दिन टोटके किया सनीवार के दिन सनी यंत्र की पूजा की जाए तो इससे सनी देव की किरपा वर्षती है सनी देव के बुरे प्रवाव को सांत करने के लिए सनी बार के दिन सनी यंत्र की पूजा करें मासार का त्याक करें और अपने सामर्त अंसार गरीम को दान करें इस दिन काली गाय को उड़त की दालिया तिल खिलाएं, सनी देव को कौन सी मिठाई पसंद है, सनी देव को गुड का भोग लगाना भी अतियुत्तम माना जाता है, माना जाता है कि गुड का भोग लगाने से सनी देव जल्द प्रशन होते हैं, भक्तों को अपना असिर्वा देते हैं, सनी बार के दिन सनी देव को गुला को डिल नहीं दोखाना चाहिए सनिवार के दिन of the nic that night your audible guide सुनिदेव की दिरिश्टी में आप आया के वागिदार हो सकते हैं और सनी देव के सनी देव ऐसे व्यक्ति को घोरदंड लोग होसे लिए सनीवार के दिन बाल काटना नाखुन बताएं और हमारा उत्सा वार्दन करें जिससे कि हम आगे भी अच्छी अच्छी वीडियो आपके सामने परिष्टत करते रहें विदा लेता हूं और मैं एक निवेदन करता हूं विदा से पहले कि अगर आपने अभी तक हमारे इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं